Hi students, welcome to Science Adda 247. Myself Arshpreet Kaur, your physics educator. So एक लास्ट चांस, एक लास्ट मौका आपके हाथ से आपको गवाना नहीं है। अगर आप सच में चाहते हैं कि आप CUET 2024 में सिलेक्शन लें, अपने ड्रीम कॉलेज में पहुंचें, तो ये समझ लीजिए एक आखिरी हुंकार भरने मैम आपके सामने आ गई है, एक आखिरी मौका आपके सामने लेकर आ गई है। अभी भी अगर आप हमारे साथ जुड़े नहीं हैं इस अध्ययन में, अपने CUET 2024 को पार करने के, है ना, इस मोटिव के साथ एक ड्रीम कॉलेज में एक सीट के लिए, सिर्फ और सिर्फ एक सीट के लिए बेटा आपको फाइट करना है। अगर आप अभी भी मेंटली तैयार नहीं हैं, आपको ये नहीं पता है कि हम कहाँ से पढ़ें, क्या पढ़ें मैम, किस तरीके से क्या चीज़ें हमको सिलेक्ट करनी है, कौन से डोमेन सब्जेक्ट्स हमको सिलेक्ट करने हैं, इन सब चीज़ का हल लेकर मैम आपके साथ मिलने वाली है कल। मेक श्योर करें कि आप मेरे साथ जुड़ रहे हैं कल के सेशन में। साथ ही साथ मैं आज आपको एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट बात यहाँ पर बताने वाली हूँ। देखो बेटा, जिंदगी बार बार मौका नहीं देती है, है ना। आ, बोलते हैं ना यार कि अपनी मदद जो नहीं करता है भगवान उसकी मदद नहीं करता है। भगवान जी भी उनकी मदद करते हैं जो खुद की मदद करता है। अगर आप ऐसे बैठे बैठे बस सोचते रहो कि यार हमको ना CUET 2024 का जो पेपर है वो क्रैक करना है, बट इसमें इतने सारे बच्चे हैं, हम कैसे एडमिशन लेंगे, हम अपने अगर हम डीयू में एडमिशन लेना चाहते हैं, हम बीएचयू में एडमिशन लेना चाहते हैं, बट सीट्स लिमिटेड, बच्चे इतने सारे, कोर्सेज इतने सारे, अपन क्या सिलेक्ट करें, कौन से सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन लें, बस ख्याली पुलाव बनाते जा रहे हैं बैठ बैठ कर, बट उसके ऊपर वर्क नहीं कर रहे हैं। सो बेटा कहीं ना कहीं आप रॉन्ग ट्रैक पे हैं और आपकी फिजिक्स और मैम आपको राइट ट्रैक पर लेने के लिए आ गई है। सो एक लास्ट चांस है, आप इस वीडियो को एंड तक जरूर से देखिएगा, because ma'am यहाँ पर अब यहाँ पे आपको एक रियलिटी चेक करके बताने वाली है। ऐसे ऐसे कम से कम कम से कम 80% स्टूडेंट्स होंगे जो सिर्फ और सिर्फ CUET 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 सुनते जा रहे हैं, बट उनको CUET के बारे में कुछ नहीं पता। बेटा you should not be ashamed of it. ये एक ऐसा एग्जाम था जो सिर्फ और सिर्फ दो साल पहले ही स्टार्ट किया गया। ऐसा नहीं है कि कोई दस बारह साल से ये एग्जाम चलते आ रहा है और आपको नहीं पता है, आपको इसके ऊपर अशेम्ड होना है। नहीं, आपको नहीं पता, it's fine. आप कमेंट सेक्शन में बिंदास लिखिए कि दीदू हमको नहीं पता है इस एग्जाम के बारे में, दीदू इसके बारे में वीडियो बना दो, उसके बारे में वीडियो बना दो, I will be helping you out. मैं जितना हेल्प कर सकती हूँ बेटा, दीदू आपके साथ खड़ी है आपकी हेल्प करने के लिए, बट आपको बोलना पड़ेगा, आपको कमेंट सेक्शन में अपनी आवाज उठानी पड़ेगी, आपको बताना पड़ेगा कि दीदू यहाँ पे कंफ्यूजन हो रहा है, इस वाली पे टॉपिक पे वीडियो बना दो। बट बेटा मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में समझा देती हूँ। काफ़ी सारी बेटा डिफरेंट डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ थी जो अपने अपने ना एंट्रेंस टेस्ट लेती थी आपको एडमिशन देने के लिए इन डिफरेंट कोर्सेज। अगर आप बी ए ऑनर्स करना चाहते हो, बी ए पॉलिटिकल साइंस में आगे पढ़ना चाहते हो, या बी एस सी फिजिक्स में करना चाहते हो, या बी एस सी केमिस्ट्री में करना चाहते हो, ऑनर्स में करना चाहते हो, है ना, सिंपल बी एस सी भी होती है, ऑनर्स भी होती है, ठीक है। तो इसी तरीके से there were multiple courses, multiple universities और मल्टीपल यूनिवर्सिटीज में मल्टीपल कॉलेजेस। बच्चा कंफ्यूज था कि कितने एंट्रेंस टेस्ट देता जाए।
तो वहां पर प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए, इजी करने के लिए CUET का एग्जाम आया, common university entrance test, full form. अब इस कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट में आप अगर एक पर्टिकुलर यूनिवर्सिटी में जाना चाहते हैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ ये एग्जामिनेशन देना है, आपको सारे यूनिवर्सिटीज़ के एंट्रेंस एग्जाम देने की जरूरत नहीं है। अब मैम ये तो समझ में आ गया कि CUET क्या है, बट मैम इसका जो फॉर्म है क्या अभी भी खुला है, हमने अभी तक भरा नहीं है? तो बिल्कुल बेटा, अभी तक आपके साथ इस एग्जामिनेशन के अगर फॉर्म की बात करूं, रजिस्ट्रेशन फॉर्म ओपन हो चुका है, 26 मार्च उसका आखिरी डेट है, प्लीज जाके उसको फिल कर लीजिएगा। साथ ही साथ अगर हम बात करें, इस बार इस एग्जाम में 6 सब्जेक्ट्स की लिमिट डाली गई है जो आपको फिल करने हैं। 6 डोमेन्स आप यहाँ पर, 6 सब्जेक्ट्स आप यहाँ पर चूज कर सकते हैं, जिसमें से मैं एक सब्जेक्ट अगर आपको बोलूं तो आप लैंग्वेज ऑप्ट करेंगे। अब लैंग्वेज में भी बेसिकली बेटा अगर हम बात करें, आप स्पेसिफिकली अगर दिल्ली यूनिवर्सिटी को टारगेट कर रहे हैं तो दिल्ली यूनिवर्सिटी कहता है कि आप लैंग्वेज वही ऑप्ट करें जो आपने class 12 में पढ़ रखी है। आपने इंग्लिश तो ऑलमोस्ट सब बच्चों ने पढ़ रखी होती है, इंग्लिश के साथ साथ अगर आपने हिंदी लिया तो आप हिंदी भी लैंग्वेज ऐसे चूज कर सकते हैं पेपर के लिए। और आपको इन 6 सब्जेक्ट्स में से 3 सब्जेक्ट्स ऐसे चूज करने हैं जो आपने अपने 11th और 12th में पढ़े हैं। अगर आप नॉन मेडिकल के स्टूडेंट रहे होंगे तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स पढ़ा होगा। अगर आप मेडिकल के स्टूडेंट रहे होंगे तो फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी पढ़ा होगा। अगर आप कॉमर्स स्ट्रीम से होंगे तो आपने अकाउंट्स पढ़ा होगा, बीएसटी पढ़ा होगा, है ना, इकोनॉमिक्स पढ़ा होगा। सिमिलरली अगर आप अपने आर्ट्स बैकग्राउंड से हैं तो आपने हिस्ट्री पढ़ी होगी, ज्योग्राफी पढ़ी होगी, पॉलिटिकल साइंस पढ़ी होगी। तो उनको एज अ मेजर सब्जेक्ट्स आपको लेकर इस एग्जामिनेशन में सब्जेक्ट्स को चूज करना है। और फिर आता है जीटी। अब मैं बहुत सारे ना वीडियोस के कमेंट सेक्शन देख रही थी और उसमें जब भी जीटी का जिक्र होता है तो जीटी के जिक्र पे हमेशा बच्चा नीचे कमेंट करता है ये जीटी क्या है, ये जीटी क्या है, ये जीटी क्या है, और आप अपने जीटी के अलग अलग फुल फॉर्म्स बनाने शुरू हो जाते हैं। बेटा जीटी यहाँ पे रहता है जनरल टेस्ट। इस जनरल टेस्ट में आपके पास रीजनिंग आ जाती है, स्टैटिक जीके आ जाती है, करंट अफेयर्स आ जाते हैं। ये बेसिकली वो पोर्शन है आपका जिसके ऊपर आपने ज़्यादा मेहनत नहीं करी होती। तो जीटी पे और लैंग्वेज पे आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की जरूरत पड़ती है। और साथ ही साथ जो डोमेन के सब्जेक्ट्स हैं, अगर आप फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी लिए हो, आपको ऐसा लग रहा है कि 12वीं कक्षा में पढ़ लिए थे तो CUET तो हो जाएगा, बट सिलेबस में डिफरेंस है। सिलेबस में ऑलमोस्ट 30% सिलेबस जो है वो एक्स्ट्रा है बेटा आपका CUET एग्जामिनेशन में। सो उस पोर्शन को भी तो आपको कैटर करना है। तो उन सब चीज़ों के लिए मैं लास्ट बार आपको एक आखिरी बार बेटा जगाने आ गई हूँ। If you haven't enrolled yet in the Junoon batch, अभी तक आप जुनून बैच का पार्ट नहीं बने हैं, सो प्लीज़ जाकर उसमें एनरोल कीजिए, बिकॉज कल से आपकी क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी इंग्लिश की, मैथ्स की एंड केमिस्ट्री की।
परसों से आपकी फिजिक्स की क्लास स्टार्ट हो जाएगी, ये आखिरी मौका है, बिकॉज अगर आपने इन तीनों मेजर सब्जेक्ट्स की पहली क्लास मिस कर दी तो आपका कॉन्फिडेंस वैसे ही कम हो जाएगा बेटा। कहते हैं ना जब पहले क्लास में आता है तो हमको बहुत कॉन्फिडेंस आता है, और वो पहली क्लास में टीचर भी बहुत मोटिवेशन से पढ़ाता है, क्योंकि उसको पता है कि जब एक जर्नी स्टार्ट होने वाली है, मैं हमेशा बोलती हूँ आप जर्नी हमारे साथ तय कीजिए यार, डेस्टिनेशन आपकी ब्यूटीफुल बनाने की जिम्मेवारी हमारी है। सो, उस जर्नी में बेटा आपको हिस्सा बनना है शुरू से। I know काफ़ी सारे ऐसे स्टूडेंट्स होंगे जो बोल रहे होंगे हमारा तो बोर्ड एग्जाम अभी हुआ ही नहीं है। बेटा हमारा टारगेट बोर्ड एग्जाम नहीं है, हमारा टारगेट हमारी ड्रीम यूनिवर्सिटी तक पहुंचना है। उसके लिए बोर्ड एग्जाम एक स्टेप है सिर्फ, उसमें सिर्फ एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया चाहिए बेटा, ऐसा नहीं कि पचहत्तर परसेंट या अस्सी परसेंट नंबर चाहिए होंगे बोर्ड एग्जाम में तभी आप सीयूटी का एग्जामिनेशन दे सकते हो, नहीं, there is some eligibility criteria कि आपका बोर्ड एग्जामिनेशन जो है वो पास होना चाहिए। पर्टिकुलर किसी किसी कोर्सेज में रहता है कि आपके 45 या 50 परसेंट क्राइटेरिया रहता है, otherwise majority of the students को इस टाइम पर सिर्फ और सिर्फ सीयूटी एग्जाम पर फोकस करना चाहिए। सो, उसके लिए आपके पास आखिरी मौका है, आप एनरोल कीजिए। मैं ये सब बच्चों को यहाँ पे बोलना चाहती हूँ, गो फॉर द महापैक्स बेटा। महापैक क्या है? जितने भी कोर्सेज आगे आने वाले हैं, चाहे वो प्रैक्टिस कोर्सेज हैं, चाहे वो ऐसे कोर्सेज हैं जिसमें हम आपके लिए पर्सनल गाइड की तरह काम करने वाले हैं, चाहे वो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के कोई कोर्सेज आने वाले हैं, एनीथिंग, कोई भी कोर्सेज इन फ्यूचर आने वाले हैं, अगर आप महापैक का हिस्सा हैं तो आप ऑटोमेटिकली सारे कोर्सेज को फ्री में पा सकते हैं। और अभी राइट नाउ बेटा अगर मैं बात करूँ, आज का दिन एंड कल का दिन, दो दिन है आपके पास जब आपको बुक्स भी इस महापैक में इंक्लूडेड मिल रही हैं, अगर आप सिर्फ और सिर्फ प्रतिज्ञा बैच में जाते हैं तब। बट मैं ये चाहती हूँ हर एक बच्चा जुनून बैच में जो आ रखा है वो अपने आप को अपग्रेड करके महापैक में जाए। अदरवाइज अगर अभी तक आपने जुनून का भी हिस्सा नहीं बने थे तो आप महापैक लीजिए, उसमें प्रतिज्ञा, Junoon, books, test series, all batches upcoming future में जितने भी हैं उन सब का आप पार्ट बन सकते हैं। So this is going to be the one stop solution for all your problems. जितने भी आपके सीयूटी के रिगार्डिंग जितने भी कोर्सेज आएंगे, बैचेस आएंगी, बुक्स आएंगी, टेस्ट सीरीज आएंगी, सब्जेक्ट किट्स आएंगी, वो सब आपको मिलेंगे इस महापैक में। How can you enroll in this Mahapack बेटा? सिंपल सा है। What you need to do is आप अड्डा 247 पे जाएंगे, आप ऑल कोर्सेज पे ले जाएंगे, वेब पे जा सकते हैं, ऐप पे भी अगर आप जाते हैं तो बेटा यही प्रोसीजर आपको फॉलो करना पड़ेगा। UG and PG entrance exam पे क्लिक करेंगे, then you have to go to CUET UG, CUET UG में सीयूटी साइंस पे क्लिक करेंगे। आप जब साइंस पे क्लिक करेंगे सीयूटी महापैक साइंस का आपके सामने आ जाएगा। अगर पीसीएम स्टूडेंट है या पीसीबी स्टूडेंट है, अकॉर्डिंगली आप उस पर क्लिक करेंगे। बेटा यहाँ पे आप बाय नाउ पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप एक कूपन कोड लगाएंगे वाई फाइव फोर नाइन, ठीक है, वाई फाइव फोर नाइन जैसे ही आप लगा के एंटर करेंगे तो बेटा आप देख सकते हैं आपका जो महापैक है जिसमें सारी की सारी चीजें इंक्लूडेड होने वाली हैं। इसमें आपकी जो बुक्स हैं, जो टेस्ट सीरीज हैं, everything is the part of this Mahapack बेटा। सो एट अ टाइम आपको सिर्फ और सिर्फ अभी अगर मैं बात करूं ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 4398 रुपीज देने पड़ रहे हैं और इसमें आपके सारे batches, books, test series, e books, everything is sorted. So I think अभी तक जिस भी बच्चे ने यहाँ पर जुनून में इनरोल नहीं किया था, ही और she should go for the Mahapack using the code Y549। आपको यहाँ पर मैक्सिमम रिबेट्स तो मिलती ही हैं, बाकी आप फिजिक्स और आर्मी का पार्ट बन जाते हैं यार, उसके बाद तो फिर बल्ले बल्ले है, कोई प्रॉब्लम वाली बात ही नहीं है। आप मुझे मेल ड्रॉप जरूर से कर दीजिएगा बेटा once you are part of this, ठीक है जी। और दूसरी बात, जो बच्चा महापैक में नहीं जाना चाहता है वो सिंपल जुनून बैच में भी इनरोल कर सकता है और साथ ही साथ स्टडी किट बाय कर सकता है। अब स्टडी किट क्या है मैम, यहाँ पे आप सिंपली जाएंगे बेटा, अगर आप के ट्वेल्व कैटेगरी में जा रहे हैं, सीबीएसई बोर्ड class 12, इसके लिंक्स तो आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिल जाएंगे। तो बेटा यहाँ पे science batch, जुनून साइंस बैच पे जाएंगे। सो अगेन अगर अब बच्चा कोई सोच रहा है मैम इसके स्टडी प्लानर्स कहाँ से देखे, तो बेटा जब इसको स्क्रॉल करते हो ना आप ऊपर, जस्ट स्क्रॉल दिस आउट, ठीक है, स्क्रॉल करो इसको, स्टडी प्लान पे जाओ। स्टडी प्लान पे आप देख सकते हो बेटा, यहाँ पर अगर मैं फिजिक्स के स्टडी प्लान पे क्लिक करूँ, द क्लासेस, फर्स्ट क्लास जो ओरिएंटेशन क्लास है आपकी, वो सिक्सटीन्थ ऑफ मार्च को 12 बजे होने वाली है, मतलब आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं रहा है। सो, अगर आप पार्ट बनना चाहते हैं इस जर्नी का मैम के साथ, so go for it and enroll in this batch यार, ठीक है। सो, जुनून साइंस में एनरोल करने के लिए आपको क्या करना है बेटा, फिजिक्स को और आर्मी का पार्ट करने के लिए आपको सिंपली बाय now पे जब आप क्लिक करेंगे तो Y five four nine, Y five four nine आप जैसे ही कोड लगाएंगे तो बेटा ये जो बैच है वो आपको पड़ रहा है बहुत ही कम प्राइस में यार, 2900 में पड़ रहा है और इसमें आपके पास 70 प्लस ई बुक्स हैं, 200 प्लस आपके पास इसमें जो मॉक टेस्ट है वो मिलेंगे। और मॉक टेस्ट के बिना अगर आप सोच रहे हैं पेपर निकाल लेंगे तो बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं है। सो यार go for this and come in this year, है ना। This was the last reminder from my side. बाकी अगर आप स्टडी किट वगैरह बाय करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं। आप यूजी एंड पीजी एंट्रेंस में जाके सीयूटी यूजी में सीयूटी साइंस पे जब क्लिक करेंगे, स्क्रॉल करेंगे, so these are the selection kits offered by the Adda 24/7। If you don't want to enroll in any batch, आपको है कि यार मैं अपनी पढ़ाई खुद करना चाहता हूँ, मुझे बस स्टडी मटीरियल मिल जाए, सो आप इन स्टडी मटीरियल्स में भी, अ, जाकर एनरोल कर सकते हैं। But if you are coming in Mahapack, तो बेटा ये सब चीज़ें आपको इंक्लूडेड उस महापैक में ही मिलेंगी। सो महापैक लेना एक ज़्यादा अच्छा डिसीजन रहेगा। Hashtag P P P, go for that. Physics और मैम ने अगर कोई चीज़ बोली है तो बिना सोचे समझे बेटा उस चीज़ को ऑप्ट करो, क्योंकि मैं हमेशा चाहती हूँ कि जो मेरी आर्मी है उसका भला ही हो, ठीक है। सो मेक श्योर करें कि यार इस बार हमारा हर एक बच्चा जो भी सीयूटी में अपने ड्रीम कॉलेज, सीयूटी का एग्जाम देकर अपने ड्रीम कॉलेज में पहुंच रहा है, वो सिर्फ और सिर्फ हमारा जुनून बैच का ही बच्चा होना चाहिए। तो मिलते हैं जल्दी क्लासेस में। ये एक लास्ट चांस है बेटा आपके लिए, डिले मत कीजिए। कल से आपकी केमिस्ट्री, मैथमेटिक्स एंड इंग्लिश की क्लासेस स्टार्ट हो जाएंगी और परसों से हो जाएगा शुरुआत फिजिक्स का। सो बिना किसी देरी के आज ही जाइए, एनरोल कीजिए एंड Y549 कोड लगाइए और फिजिक्स और आर्मी का पार्ट बन जाइए। See you all soon in the classes. Till then, love you all, take care and bye bye.